ओम श्री गणे श्यानमा दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में दोस्तों हम आज बात करने बारे हैं 27 मई गुरुवार आज के मीन रासी फल के बारे में इस दिन इनका वेबसाय और बिजनेस कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और आज के दिन इनको कौन-कौन सी सावधानिया रखनी होंगी और कौन-कौन से उपाय करने होंगे जिससे आज का दिन सांधार और सफलता भरा रहे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोर्फ किसन की बेल को दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नई नई वीडियो सबसे पहले पहुँच सके चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके व्यापार की दरश्टी से उस्तम रहेगा आज कोई बहारी और बड़ी डील फाइनल हो सकती है जिसका आपको लंबे समय से इंतजार था और साती नन्याल पक्ट से प्रीमोरिशने मिलने की पूर्ण संभावना पाई जाती है और साती अनावस्यक कारियो बर धन खर्च होने की संभावना भी पाई जाती है इससे आपको बचना होगा नहीं तो भविश्य में परिशानी का सामना करना पड़ सकता है और आज संतान पक्त से सुब समाचा सुनने को भी मिल सकता है और किसी से मतवीद की संभावना भी फिरबल हो रही है जिया दोस्तों साथ ही यदि आपको कोई सारे ग्रूप परिसान कर रहा है तो उसका जल्द निदान कर लें अन्यता कष्ट में व्रदी संभावे और आज समाजिक क्रिय कलापों में भी विवधाय उत्मन हो सकता है हाला कि किसी की मदद से आप संभल जाएंगे इसके साथ ही आपकी धर्म में रुची बढ़ेगी और आज आप अपने माता पिता के स्वास्त के पृति विशेश दिहान रखेंगे भार के खाने पीने की चीजों से परेज रखे इसके साथ ही आज आपको अपने परिस्रम का पूरा पृतिफल भी ब्राप्त होगा जिससे आपका मन काफी बरसन रहेगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव रहने वाला है दोस्तो आपकी नेगेटिव और नकारात्मक सूची सबसे बड़ी नुकसान दायक साबित हो सकती है इससे आपका मनोबल गिर जाएगा कम हो जाएगा इसलिए अपने विचारों में सकारात्मकता बनाय रखें पिता की सिहत को लेकर भी आप चिंतित रह सकते हैं विरोधी आपको नुकसान पोचाने की कोशिस करेंगे दोस्तो आप बात कर लेते हैं आपका विफसाय कैसा रहेगा आज रुका हुआ फसाय धन आपको प्राप्त होने के योग बन रहे हैं लेकिन इसके लिए आपको लगातार प्रियासरत रहना पड़ेगा कारोबार में आज सपलता की योग रहेंगे आर्टिक नजरिये से आज का दिन आपके लिए कुछ अनुकुल रहेगा लकडी का कारोबार करने वाले व्यापारियों की बिक्री में जाफा होगा व्यापारियों की बिक्री बढ़ेगी जिससे मुनाफा भी होगा युवाव और विद्यार्थियों के लिए दिन सामन रहेगा दोस्तों आप बात कर लेते हैं आपका घर परिवार कैसा रहेगा अपने पिता की बातों का संबान करें आपकी राय एहम हैं सबी पक्षों पर सोच विचार कर ही अपनी बात रखें घर परिवार में एविवायतों के रिस्ते की बात हो सकती है घर में कोई मांगलिक कारेकरम की योजना भी बन सकती है माता दुआरा कोई सुक राप्त होगा घर परिवार में खुशिया रहेंगी और पती-पतनी में कोई मीटी नोक चोक भी हो सकती है इससे आपके प्रेम संबन्द और मजबूत हो जाएंगे बुजूर्गों और बच्चों के स्वास्त का ध्यान रखें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइप कैसे रहेगी दोस्तो प्रेमी प्रेमी काउ के लिए ये दिन काफी सायम बरतने के हैं नहीं तो समाज में ऐसे रिष्टों से बदनामी भी हो सकती है दामपते जीवन सफल रहेगा दामपते जीवन में काफी खुशिया रहेगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसे रहेगा दोस्तो इस तोरण हाई ब्लेड प्रेसर या हाई बीपी की मरीजों को कुछ समझ से उत्पन हो सकती हैं अपने स्वास्त का ध्यान रखें और नियमित योग करें प्राणायम करें और अधिक स्वास्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्य करें मचलियों को आटे की गोलिया बना कर खाने के लिए डालें और साथ ही विश्णु भगवान को मीठी खीर का भोग लगाएं और साथ ही खीर का प्रसाद भी बाटें और स्वेम भी प्रसाद गिरहन करें इससे आपकी सभी मनों काम नए शिग पूरी हो जाएंगी दोस्तो आपको भगवान विश्णु जी का सिर्वात प्राप्त हो कमेंट में जे विश्णु भव से लिखें धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुब और मंगल में हो